हेलो दोस्तों दोस्तों मेरी लास्ट वीडियो में मैंने अपनी एक्सरसाइज 8.4 के जो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ में यूज़ होने वाले फॉर्मूलेज हैं उनके बारे में बताया था। इस वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री। ये सारे फॉर्मूलेज मैंने उसमें डिटेल में बताए हैं अपनी लास्ट वीडियो में, तो प्लीज़ आप उसमें देख लेना तो आपको अच्छे से क्वेश्चन समझ में आएँगे। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री करते हैं। क्वेश्चन है sine square sixty three plus sine square twenty seven upon cos square seventeen plus cos square seventy three. अब इसके अंदर आइडेंटिटी लग रही है आपकी ये वाली, ये मैंने आइडेंटिटी बताई थी आपको, sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है। एक तो ये आइडेंटिटी इसमें लगेगी और जो आपकी पिछली एक्सरसाइज में जो 90 माइनस थीटा की है वो आइडेंटिटी इसमें लगेगी। तो शुरुआत यहाँ से होगी। सबसे पहले आपको इसमें अपने किसी एक टर्म को 90 माइनस थीटा की फॉर्म में चेंज कर लेना है। देखिए जैसे साइन स्क्वायर 63 है ये, तो साइन को साइन स्क्वायर इस 63 को मैं 90 माइनस ट्वेंटी सेवन लिख सकता हूँ, 90 डिग्री माइनस 27 डिग्री। इसको मैं अनचेंज रखता हूँ, sine square 27 degree. Next step में इधर से भी मैं इसको चेंज कर लेता हूँ नीचे वाले को, और अगले वाले को अनचेंज रख लेता हूँ। तो कॉस स्क्वायर 17 हो जाएगा आपका 90 degree minus 73 degree plus, और इसको अनचेंज। अब sine square 90 minus theta, square लगा हो चाहे क्यूब हो चाहे आपका कुछ नहीं हो, आइडेंटिटी आपकी वही लगती है 90 माइनस थीटाज वाली। तो साइन 90 माइनस थीटा ये आपका हो जाता है कॉस थीटा, तो यानी कि ये आपका कॉस स्क्वायर 27 हो जाता है। ये एज इट इज रहेगा साइन स्क्वायर 27। नीचे कॉस स्क्वायर 90 माइनस थीटा आपका साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, और थीटा यानी कि जो 90 के आगे लिखा हुआ है 90 माइनस थीटा 73 डिग्री, ये अनचेंज कॉस स्क्वायर 73 डिग्री। तो अब देख रहे होगे आपकी sine square theta plus cos square theta, तो sine square theta plus cos square theta आपका वन होता है, तो ऊपर वन बन गया, नीचे भी sine square theta plus cos square theta, theta theta same हो गए, तो ये भी आपका वन बन गया। तो फाइनली इसका आंसर आपका वन आ जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Sine 25 degree into cos 65 plus cos 25 plus sine 65 degree. इसमें भी आपको इसी तरह से करना है कि पहले इसमें से एक नंबर को आप चेंज कर लीजिए 90 माइनस थीटा की फॉर्म में, तो मैं इसे चेंज कर लेता हूँ फर्स्ट को। तो साइन 25 को मैं लिख सकता हूँ sine 90 degree minus 65 degree क्योंकि 90 में से 65 माइनस करने से आपका 25 आता है। इसको मैं चेंज नहीं करता हूँ, एज इट इज़ लिखता हूँ कॉस 65 डिग्री प्लस अगले वाले में से मैं फर्स्ट को चेंज कर लेता हूँ, कॉस 25 मुझे लिखना है तो 25 कब आएगा, जब 90 में से आपका 65 माइनस होगा, और आगे मैं इसको चेंज नहीं करता हूँ। अब साइन 90 माइनस थीटा होता है आपका कॉस थीटा, तो ये हो जाता है cos 65 degree into cos 65 degree plus यहाँ पे कॉस 90 माइनस थीटा आपका साइन थीटा हो जाता है, यानी कि साइन 65 डिग्री, और आगे भी साइन 65 है। तो फर्स्ट में cos 65 and cos 65 ये आपका हो जाएगा cos square 65 degree plus sine 65 sine 65 ये आपका साइन स्क्वायर 65 डिग्री। अब इसमें आइडेंटिटी लग रही है आपकी sine square theta plus cos square theta, तो sine square theta plus cos square theta होता है आपका वन, तो ये भी आपका आंसर वन आ गया। तो चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं। क्वेश्चन फोर का फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट में है आपका nine sec square A minus nine tan square A. अब इसमें आपको दो टर्म्स दी हुई हैं, दोनों टर्म में आपको दिख रहा होगा कि नाइन कॉमन है, तो पहले मैं नाइन कॉमन ले लेता हूँ। फर्स्ट टर्म में से बच जाता है मेरा सेक स्क्वायर ए माइनस, और यहाँ से बच जाता है टेन स्क्वायर ए। अब नाइन तो एज इट इज रहेगा। अब दोस्तों जो सेक स्क्वायर है, इस सेक स्क्वायर को मैं इस फॉर्म में लिख लेता हूँ। ये फॉर्मूलेज जो है देखिए आप, सेक स्क्वायर, सेक स्क्वायर जो होता है वो होता है आपका one plus tan square theta, तो यानी कि सेक स्क्वायर ए हो जाएगा आपका one plus tan square A. यहाँ पे थीटा की जगह ए है तो ए लिखना है आपको, और इसके आगे तो टेन स्क्वायर ए लिखा ही हुआ है। ये nine as it is, bracket में आप ध्यान देंगे तो प्लस का टेन स्क्वायर है जो माइनस के टेन स्क्वायर ए से कट गया, अंदर सिर्फ वन बचा। नाइन में से वन, सॉरी नाइन को वन से मल्टीप्लाई किया तो आपका आंसर नाइन आ जाता है। तो इस क्वेश्चन में इसका आंसर नाइन आ जाता है। इसमें यही बताना था आपको क्वेश्चन में कि जो चार ऑप्शंस दिए हुए हैं उनमें से आपका कौन सा वाला ऑप्शन ठीक है। तो इसमें ये जो बी है ये नाइन है, तो बी वाला ऑप्शन आपका ठीक है। सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। One plus tan theta plus sec theta, second bracket one plus cot theta minus cosec theta.
अब इसमें दोस्तों कुछ इस तरह से बनाना है हमें कि नीचे के नंबर कुछ सेम हो जाए। आइडेंटिटीज आपको मैंने बताई है फॉर्मूलेज, तो इसमें वो वाले इनवर्स वाले फॉर्मूले लगते हैं। अब टेन जो होता है ये होता है साइन अपॉन कॉस और सेक होता है आपका वन अपॉन कॉस। तो इस तरह से दोनों के नीचे कॉस आ जाएगा, तो वन का वन, ये sine theta upon cos theta हो जाएगा और सेक होता है आपका कॉस का इनवर्स, तो यानी कि ये वन अपॉन कॉस थीटा बन गया। सेम टू सेम इसी तरह भी आपको करना है। कॉट को आपको साइन कॉस की फॉर्म में लिख लेना है और ये होता है आपका cos theta upon sine theta और कॉसेक होता है आपका साइन का इनवर्स, तो वन अपॉन साइन थीटा। अब इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, यहाँ वन के नीचे कुछ भी नहीं है तो आप वन मान लेंगे। ये तीन टर्म्स हैं, इन तीनों का जो एलसीएम आएगा वो आपका कॉस थीटा आता है। यहाँ कॉस को वन से डिवाइड करेंगे तो कॉस ही आएगा और फिर कॉस को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कॉस थीटा ही आ जाएगा। इसी तरह से कॉस को कॉस से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा और वन से साइन को मल्टीप्लाई करने से आपका ये साइन थीटा आ जाता है। प्लस यहाँ भी कॉस से कॉस वन आ गया डिवाइड होके, और वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका ये वन ही रह जाता है। ये आपका first bracket. Same to same second bracket में भी इसी तरह से होगा, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन मान लेंगे। साइन और साइन का एलसीएम आपका साइन थीटा ही आ जाएगा। वन से डिवाइड किया तो साइन आ गया और फिर ऊपर वन से मल्टीप्लाई किया साइन को तो साइन थीटा। साइन से साइन डिवाइड होकर वन आ गया और वन को कॉस से किया मल्टीप्लाई तो ये आपका कॉस थीटा। यहाँ साइन से साइन डिवाइड होकर वन आ गया, वन को वन से मल्टीप्लाई किया तो ये आपका वन ही रह गया। अब इसमें आप ध्यान से देखेंगे दोस्तों कि आपके फर्स्ट में और सेकंड में इन दोनों ब्रैकेट के अंदर cos theta plus sine theta, यहाँ cos theta plus sine theta, ये दोनों सेम हैं और इनके आगे प्लस वन और माइनस वन लगा हुआ है, यानी इसमें आपकी एक आइडेंटिटी लग जाती है a plus b a minus b की आइडेंटिटी। और ए प्लस बी और ए माइनस बी की आइडेंटिटी आपको पता होगा क्या होता है, a plus b a minus b आपका होता है a square minus b square. तो यहाँ पे मैं ये आइडेंटिटी लगा देता हूँ जिसमें मेरा जो ए है वो ये दोनों है cos theta plus sine theta, तो ये cos theta plus sine theta ये मेरा ए है और इसका हो गया स्क्वायर, और जो बी है वो है वन, तो माइनस वन का स्क्वायर, और नीचे साइन थीटा और कॉस थीटा का प्रोडक्ट है, तो ये हो गया sine theta into cos theta. अब ऊपर में इन दोनों में फिर से आइडेंटिटी लग रही है a plus b whole square की, और a plus b whole square की आइडेंटिटी आपको पता है वो होती है ए का स्क्वायर, यानी यहाँ हो जाएगा cos square theta बी का स्क्वायर यानी sine square theta plus two A B यानी two into cos theta and sine theta, और इसके आगे माइनस वन का स्क्वायर तो वन ही होता है। नीचे एज इट इज रीराइट कर लेंगे sine theta into cos theta. अब ऊपर आप ध्यान से देखिए कि sine square theta plus cos square theta, ये दो जो टर्म है ये दोनों मिलकर आपकी वन हो जाती है। जो लास्ट मैंने आपको फॉर्मूलेज बताए हैं उनसे है ये sine square theta plus cos square theta आपका वन हो जाता है, तो इतने की जगह पे वन लिखा जाएगा और इसके आगे आपका plus two into cos theta into sine theta और आगे ये माइनस वन अपॉन में same to same sine theta upon cos theta. अब ये जो प्लस का वन है ये इस माइनस वन से कैंसिल हो गया और यहाँ पे साइन थीटा कॉस थीटा जो है ये ऊपर साइन थीटा कॉस थीटा से ये कट गया, तो फाइनली आपका जो आंसर आ गया वो आ जाता है आपका टू। तो इस तरह से ये क्वेश्चन हो जाता है। अब इसमें जो टू था आपका, जो सेकंड में तो ऑप्शन था, जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं उनमें आपका ये टू सी पे है, तो आपका सी ऑप्शन राइट है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन करते हैं इसी का थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में आपको दिया है question sec A plus tan A, second bracket में वन माइनस साइन ए। तो अब इसे कुछ इस तरह से करना है दोस्तों ताकि नीचे की चीज़ सेम आ जाए, ताकि नीचे सेम आ जाएगा तो हम एलसीएम ले पाएंगे और अपने सवाल को आगे चला पाएंगे। तो सेक जो होता है वो वन अपॉन कॉस होता है और टेन साइन अपॉन कॉस होता है। तो इसको इस तरह से चेंज करने से हमें नीचे दोनों तरफ कॉस मिल जाएगा, तो आगे सवाल चल जाएगा। तो ये हो गया वन अपॉन कॉस ए और ये हो गया sine A upon cos A. ये फर्स्ट ब्रैकेट है। सेकंड ब्रैकेट को आप इसमें चेंज मत कीजिए, ये इसी तरह से रखिए क्योंकि ये आगे कटने के काम आएगा। और फर्स्ट ब्रैकेट में जो एलसीएम हो जाएगा वो कॉस ए हो गया और ऊपर प्लस में है नंबर्स, तो ये आपके प्लस हो गए। Second bracket as it is one minus sine A. अब आप फिर से देखेंगे यहाँ पे वन प्लस साइन ए है, यहाँ वन माइनस साइन ए है। इसमें फिर से आइडेंटिटी लग गई आपकी A plus B A minus B वाली, और A plus B A, A plus B A minus B की जो आपकी आइडेंटिटी होती है वो होती है आपकी ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर।
अपॉन में कॉस एज इट इज. अब A square minus B square हो गया। अब ये वन का स्क्वायर तो वन ही होता है, वन माइनस ये हो गया आपका sine square A upon cos A. ये मैंने जस्ट इसका वन का स्क्वायर लिखा है। अब one minus sine square A जो होता है ये आपका बराबर होता है कॉस स्क्वायर ए के। ये आइडेंटिटीज है लास्ट वाली। One minus sine square A ये इसी आइडेंटिटी से निकली है। वन माइनस साइन स्क्वायर आपका कॉस स्क्वायर के बराबर होता है। तो इस चीज को कॉस स्क्वायर ए लिख लेंगे। नीचे आपका कॉस ए है, अब ऊपर तो कॉस दो बार है मल्टीप्लाई में और नीचे एक बार है, तो ये एक बार इससे कैंसिल हो जाएगा और फाइनल आपका जो आंसर आ जाएगा वो कॉस ए आ जाएगा। और आपके ऑप्शंस में जो कॉस ए है वो डी पर है, दैट मीन्स डी जो ऑप्शन है वो आपका राइट है। चलिए इसका फोर्थ पार्ट करते हैं। One plus tan square A, one plus cot square A. अब इन्हें कुछ इस तरह से करना है ताकि ये हमारा सवाल सॉल्व हो जाए और टेन की फॉर्म में आ जाए या किसी भी फॉर्म में आ जाए, ताकि ये सवाल आगे चल पड़े। इनके आप ध्यान से देखेंगे तो डायरेक्ट फॉर्मूले होते हैं, जैसे कि वन प्लस टेन स्क्वायर का फॉर्मूला होता है सेक स्क्वायर और वन प्लस कॉट स्क्वायर का फॉर्मूला होता है कॉसेक स्क्वायर। ये यही फॉर्मूले जो मैंने अपने लास्ट वीडियो में आपको डिटेल में समझाए थे। ये देखिए, one plus tan square sec square होता है और one plus cot square cosec square होता है। तो डायरेक्ट वैल्यू पुट करेंगे। इसके बाद ये फ्रैक्शन फॉर्म में है, मैं इन्हें अपने सवाल की सुविधा के लिए डिवीजन फॉर्म में कर लेता हूँ। Sec square A divided by cosec square A. ऐसा करने पर इनको मैं अलग से इनवर्स में लिख सकता हूँ। अब जो सेक होता है वो होता है वन अपॉन कॉस, तो सेक वन अपॉन कॉस होता है, तो ये आपका one upon cos square A हो गया डिवाइडेड बाई, और कॉसेक होता है आपका वन अपॉन साइन, क्योंकि ये साइन का इनवर्स होता है, तो ये आपका one upon sine square A हो गया। अब ये डिवाइड में है और आप जानते हैं कि जब फ्रैक्शंस डिवाइड में होते हैं तो पहला नंबर तो एज इट इज़ लिख लेते हैं और डिवाइड का मल्टीप्लाई बन जाता है और अगला वाला फ्रैक्शन इनवर्स हो जाता है, यानी कि उल्टा हो जाता है। तो ये उल्टा होके इस तरह से आ गया। अब ऊपर साइन स्क्वायर ए और नीचे कॉस स्क्वायर ए, और sine square upon cos square आपका टेन होता है, और क्योंकि ये स्क्वायर में है तो टेन पे भी स्क्वायर लगेगा, तो ये हो गया आपका टेन स्क्वायर ए।
तो इसका आपका फाइनल आंसर है। और ये वाला जो आंसर आपका बनता है ऑप्शंस में वो है डी। डी है आपका नन, नन ऑफ दीज, यानी कि टेन स्क्वायर जो ए है वो आपके ऑप्शंस में है ही नहीं। सो, इस तरह से आपके ये दो क्वेश्चंस थे। आई होप आपके क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर देना और टेंथ क्लास का कंप्लीट मैथ्स पढ़ने के लिए आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Thank you.